हेलो दोस्तों, jeet academy 247 में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे शॉर्ट ट्रिक मैथमेटिक्स का। जी हाँ दोस्तों, सब्ट्रैक्शन संबंधित शानदार रूल्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये बेसिक पार्ट वन है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में जो भी कैलकुलेशंस आते हैं तो उसमें जो माइनस वाला यानी कि सब्ट्रैक्शन वाला पोर्शन है उसको कैसे आप सुलभ आसानी से कर सकते हैं। चलिए देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि यदि आप और भी ट्रिक्स चाहते हैं, जैसे इंग्लिश एबिलिटी का हो गया, उसके बाद आप mathematics, general knowledge and reasoning संबंधित सब ट्रिक्स, शॉर्ट ट्रिक्स चाहते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट को चेक करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो देखिए यहाँ पे बेसिक पार्ट फर्स्ट है। सबसे पहले क्वेश्चन है करा सब्ट्रैक्शन रिलेटेड रूल्स, घटाव संबंधित नियम पार्ट वन चल रहा है, इसका पार्ट सेकंड भी मैं लाऊंगा जल्द ही। तो यहाँ पे है घटाव का सरल नियम यानी कि सिंपल रूल ऑफ सब्ट्रैक्शन। देखिए दोस्तों, आप नॉर्मली बचपन में किए होंगे, जैसे कि इसको सब्ट्रैक्ट करना है इस नंबर्स को, तो आप क्या करते होंगे, इसको कॉलम मेथड्स में लिख करके सोल्व करते होंगे, ठीक है ना। हम लोग थोड़ा सा अलग तरीके से सोल्व करने की कोशिश करेंगे। ये क्वेश्चन आपका है, तो चलिए सोल्व करते हैं। देखिए कैसे सोल्व किया जा सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन आपका इस प्रकार से है। तो आपको क्या है, कॉलम मेथड से ना सोल्व करके आप क्या कर सकते हैं, इसको देखिए लाइन बाय लाइन घटाइए। जैसे पाँच में से पाँच गया कितना बचा दोस्तों, पाँच बचा। ये है चार में से आपका तीन गया तो कितना बचा आपका, वन बचा, ठीक है। उसी तरह से आठ में से आपका आठ चला गया कितना बचा, जीरो बचा। और ये आठ में से दो चला गया तो ये बचा छः। तो आप बिना कॉलम में लिखे ये दो संख्या का आप घटाव कर सकते हैं आसानी से। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी सोल्व करते हैं। देखिए इस प्रकार से ही सोल्व किए हैं, लाइन बाय लाइन सबको घटा दिए हैं, ठीक है। अगले प्रश्न में से देखिए क्या है, अगला जो प्रश्न है इसको भी हम लोग सोल्व करने का कोशिश करते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे सात में से कितना घटाना है, तीन, तो कितना बचेगा, चार बचेगा। उसी तरह से पाँच में से दोस्तों नौ घटेगा तो नहीं, तो इसलिए पंद्रह में से आपको क्या करना है, नौ घटाना है। तो पंद्रह में से नौ गया तो छः बचेगा। उसी तरह से यहाँ पे बचा दो, दो और ये बारह हो गया ना, तो बारह में से आपको फिर आठ घटाना है, तो बारह में से आठ गया तो चार बचा, और ये आठ सात हो गया तो सात में से चार गया तो आपका तीन बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री फोर सिक्स फोर आपका आंसर हो जाएगा बिना कॉलम में लिखे हुए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं three four six four answer इसका हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जोड़ की मदद से घटाव कैसे आप बनाएं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपको दिया हुआ रहेगा घटाव, लेकिन आपको इस प्रकार से इसको जोड़ के मेथड से कैसे बनाना है, तो चलिए इसको शेयर करता हूँ मैं। यहाँ पे देखिए आपके पास क्या है, जो भी वैल्यूज दिया हुआ रहेगा, तो इसमें जो सेकंड वाला है ना दोस्तों, ये वाला जो लास्ट जिसको घटाना है उसको पहले आपको लिख देना है, और ये आपका देखिए अब इसके बाद ये लास्ट में लिखना है, बात समझे। अब यहाँ पे हम कर क्या रहे हैं तो समझिए थोड़ा सा, ये जो नंबर्स है ना, तो इस सात में क्या जोड़ दिया जाए तो ये फोर होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे फोर हमको लाना था ना, इस कारण से, तो सात में सात जोड़ेंगे तो चौदह का चार हाथ में एक होगा। अब इसे पाँच और पाँच में नौ जोड़ेंगे तो नौ पाँच चौदह, एक हासिल वाला जो था तो एक पंद्रह, तो ये पाँच हो गया। उसी तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन है और नौ तीन बारह, एक हासिल वाला था तो तेरह हो गया। अब इसमें दो है, तीन है, एक हासिल है तो छः हो गया। तो आप इसको इस प्रकार से सोल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार के जब सवाल रहेगा तो दो घटाव वाला है ना, तो आप क्या कर सकते हैं, इन दोनों को एक साथ जोड़ दीजिए। तो यहाँ पे जोड़िए तो आठ हो गया, सात दस हो गया, दस का तीन जीरो, छः तीन नौ एक दस हो गया, और उसी तरह से चार पाँच नौ एक दस हो गया दोस्तों। तो ये सबको जोड़ दिए, ठीक है। और इसको घटाना है किसमें से, सोलह चार और पैंतीस में से, सॉरी घटाना है इसको, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सोलह चार थ्री फाइव में से आपको घटाना है। तो इसमें से आप घटाइएगा, देखिए मैं बना रखा हूँ, इस प्रकार से आप समझ सकते हैं, सोल्व कर दिए, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा आपका सिक्स फोर टू सेवन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कैसे बनाया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, अगर इस प्रकार का क्वेश्चन दिया हुआ है तो आपको करना क्या है, तो सिंपल सा है, आपको ये प्लस वाला को पहले सोल्व करना है, उसके बाद इसको घटा देना है, ठीक है। तो चलिए इसको सोल्व करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं प्लस वाले को जोड़ देते हैं एक साथ, तो ये जोड़िएगा तो आपका छः हो जाएगा और ये हो जाएगा सात एक आठ हो जाएगा, और उसके बाद देखिए दो दो चार और फिर है तीन और चार सात हो जाएगा, ठीक है ना। इसमें से आपको ये घटा दीजिएगा, थ्री टू सेवन वन आप घटाएंगे तो आपका जो भी आंसर आएगा वो आंसर यहाँ पे दिख जाएगा। तो आप इस तरह से सोल्व कर सकते हैं आसानी से। उम्मीद है ये छोटे-छोटे ट्रिक्स आपको पसंद आए होंगे। आप इस प्रकार से अगर कैलकुलेशन करते हैं ना तो आपका कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगा और नंबर्स भी आपका गेन होगा बढ़िया से। तो चलिए दोस्तों वेट करते हैं सेकंड सब्ट्रैक्शन ट्रिक के लिए। तो सेकंड पार्ट जल्द ही आपको मैं अपलोड करूँगा इस वीडियो पे। तब तक के लिए आपसे विदा मांगूंगा और जाते जाते एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे सोशल मीडिया अकाउंट से जुड़ना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। हमारा वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल्स मिलेगा। तो चलते चलते आपको धन्यवाद कहेंगे और आपसे अनुरोध है कि यदि वीडियो पसंद आया या इसी प्रकार के और भी वीडियो चाहते हैं तो वीडियो को Like करें, Share करें अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करें यदि कोई सुझाव हो तो, और सब्सक्राइब करना हमारे बिल्कुल ना भूलिए यदि आप नए हैं चैनल पे तो, और बेल आइकन प्रेस करें ताकि सारा अपडेट्स आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं अगले अपडेट्स में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें, जय हिंद जय भारत, और सेफ रहिए, कोरोना वायरस से बच करके रहिए, ठीक है। Thank you so much.